रेड लाइट जंप करने पर रोका था, धमकी भी दी मसेडॉज़ कार सवार ने की हवलदार से बदसलूकी विस। नई दिल्ली दिल्ली के वीआईपी तुगलक रोड थाना इलाके में सफेद रंग की एक मर्सडीज और इसके पीछे आती फॉर्चूनर कार ने रेड लाइट जंप कर दी। यहां तैनात एएसआई वीरेंद्र सिंह के कहने पर हवलदार राकेशा ने इन गाड़ियों को रुकने का इशारा किया। गाड़ी रुक गई, लेकिन आरोप है कि मर्सडीज कार से उतरे एक लड़के ने न केवल हवलदार से बदसलूकी की बल्कि उन्हें धक्का देकर कहा कि उसके पापा एमएचए में जॉईइट सेक्रेटरी हैं, तुम्हारी नौकरी खराब करवा दूंगा। बाद में इस लड़के को पीछे आती फॉर्चूनर कार में बैठे पीएसओ पर्सनल सिक्योरिटी ऑफिसर ले गए। मामला 25 मार्च की शाम का है। इसी दिन इसकी शिकायत भी पौड़ित पुलिस वालों ने थाने में की थी। अब पाँच दिन बाद 30 मार्च को इस मामले में मुकदमा दर्ज हो पाया। अभी तक आरोपी पकड़ा नहीं गया है। तुगलक रोड थाने में मुकदमा एसआई वीरेंद्र सिंह की शिकायत पर दर्ज किया गया है। उन्होंने बताया कि तुगलक रोड ट्रैफिक सर्कल पर यह घटना 25 मार्च की शाम छह बज के पचपन मिनट बजे एसबी मार्ग से हुमायूं रोड की रेड लाइट पर हुई, जब एक टेम्पररी नंबर वाली मर्सडीज कार और एक फॉर्चूनर कार ने रेड लाइट जंप की। इन गाड़ियों को रोकने के बाद मर्सडीज कार से 28 माइनस तीस साल का लड़के की कार के पीछे चल रही फॉर्चूनर कार में बैठे पीएसओ उसे साथ ले गए। अब पाँच दिन बाद मामले में मुकदमा दर्ज हो पाया है। अभी तक आरोपी पकड़ से दूर लड़का उतरा। एफआईआर में बताया गया है कि लड़के ने कार से उतरते ही हवलदार राकेश से गाली गलौज और हाथापाई शुरू कर दी और उन्हें धक्का भी दिया। एएसआई ने पुलिस को बताया कि ये देखकर वह खुद भी मौके पर भाग कर आए। इतने में फॉर्च्यूनर कार में बैठे पीएसओ भी आ गए। उस लड़के ने हवलदार से कहा कि मेरे पापा एमएचए में जॉइंट सेक्रेटरी हैं, मैं तुम्हारी नौकरी खराब करवा दूंगा। इसी बीच उस लड़के को पीएसओ ने गाड़ी में बैठा दिया और वहां से दोनों गाड़ी चली गई। बताया गया है कि सारी घटना यहां लगे सीसीटीवी कैमरों में कैद हो गई है। मामले की शिकायत 25 मार्च को ही की गई।